हंस और उल्लू पंच्चतंत की कहानी बहुत समय पहले एक जील के किनारे एक हंस रहता था एक उल्लू भी वही आकर रहने लगा वह दोनों साथ कुशी कुशी रहने लगे जब गर्मिया का मौसम आया तो उल्लू वापस अपने गर जाने के बारे में सोचने लगा उसने हंस से भी साथ चलने को कहा हंस बोला जब नदी सूख जाएगी तो मैं तुमारे पास आ जाओंगा जब नदी सूख गए तो हंस उल्लू के पास उसके बरगत के पेड़ पर पहुंच गया हंस जल्दी सो जाता था तब ही कुछ रहागीर वहां से निकले और आराम करने के लिए उसी पेड़ के नीचे बैठ गये उन रहागीरों को देखकर उल्लू जूर से चिलाया रहागीरों ने इसे अप्शकुन माना और उल्लू पर तीर से निशाना मार दिया उल्लू को तो अंदेरे में दिखता था इसलिए वहतीर से बज गया और उड़ गया उसके बगले में वहतीर हंस को लग गया और वह मर गया इसी कारण सही कहा गया है कि नहीं जगे पर हमेशा सतर्थ रहना चाहिए दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगे प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करें तैंक यू पर वाचिए